आज हम हाइट, डिस्टेंस और एंगल ट्रिग्नोमेट्री के इस डिलेशन को समझने के लिए एक गेम आपके सामने लिखे आए हैं ताके आप अराम से असानी से इस गेम को खेलते खेलते किस तरह से आप हाइट फाइंड आउट कर सकते हो जब आप डिफरेंट एंगल पर हो जब आप इस गेम को खेलने के लिए हमने आपको आपकी हल्प की एक हल्प बॉक्स भी दिया है जिसमें आपको इस गेम को खेलने के लिए हैं यहां पी देखिए आपको एक हमने बिल्डिंग की शेप एक टावर बिला के लिए हैं जिसमें बिल्डिंग की डिफरेंट यहां पर अगर आप एंगल लिते हो 30 डिए तो यह हैं यह बेस हैं है अपना बेस टेंजन 30 डिए की वैल्यू आप अगर आप को याद है तो बहुत इछी बात है नहीं है तो आप यहां से tangent 30 की value put करकर अपनी height निकाल सकते हो और उसी accordingly आप thread जो है उस height पर ले जा सकते हो और जिससे आपको पता चलेगा कि आप building में किस जगह पर हो इसी तरह जब आप angle को change करकर 45D की पर लेकर आते हो तो 45D थे tangent height upon waist 50 and 50 1 तो आप 50 degree की height पर अपना जो रोप है वो टैक करोगे जिससे की बच्चे को पता चलेगा कि अब मैं इस building की height में यहां पर लेकर अगें आप angle को change करके 60 degree पर अगर आप लेके जाते हो तो आपका जो distance है और बढ़ जाएगा और इस तरह से आप खेल खेल में यह सीख सकते हो और आप इस game को यह भी कह सकते हो अपने दोस्तों के पता करो कि मैं building की कौन से floor पे पहुंच के हूँ Thank you